दोस्तों, अगर आपने YouTube पर चैनल बना लिया है और आपसे कोई गलती हो गई है, आप चाहते हैं कि भाई हमसे ये बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई, अब तो मैं अपने इस चैनल को डिलीट कर दूं और नया चैनल बनाऊं, फिर अपने नए चैनल पर काम करूं। तो दोस्तों आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप अपने YouTube channel को किस तरीके से डिलीट करेंगे, तो आज की वीडियो देख लीजिए। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप सिर्फ दो मिनट में अपने YouTube channel को कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि काम की चीज़ है और आपके पास भी लिमिटेड समय है। तो आज की वीडियो में मैं आपको आपके समय के अंदर ही समझा दूंगा कि आप अपने YouTube channel को सिर्फ दो मिनट में कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर यहाँ देखिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो दोस्तों अपने चैनल को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर आपको YouTube जो लिखा हुआ है, YouTube का जो लोगो दिख रहा है, उसी पर क्लिक कर देना है। अगर आपके मोबाइल में ये चीज़ नहीं आती है तो आपको डायरेक्ट सर्च बार में जाना है और वहाँ पर लिखना है यूट्यूब डॉट कॉम। आप इस तरीके से भी सर्च कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने यूट्यूब पर क्लिक किया तो YouTube में क्या है, हमारा पहले से ऑलरेडी लॉगिन है, तो हमारे जो चैनल है उसका लोगो यहाँ पर दिखा रहा है। अगर आपका लोगो नहीं शो करता है तो आपको अपने क्रोम ब्राउजर में अपने YouTube channel को लॉगिन करना है और उस चैनल को लॉगिन करना है जिसे आप डिलीट करना चाहते हैं, ठीक है। तो हमारा ऑलरेडी लॉगिन है, अब मुझे कुछ नहीं करना। ऊपर ये एरो का जो निशान दिख रहा है वहां पर, या फिर आपको एरो का निशान दिखेगा या फिर आपको थ्री डॉट दिखेगा, तो आपको उसी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने क्लिक किया, नीचे लिखा है सबसे नीचे डेस्कटॉप साइट, तो मुझे डेस्कटॉप साइट पर ही क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने डेस्कटॉप साइट पर क्लिक किया तो यहाँ पर क्या है, लैपटॉप जैसा दिखेगा, सिस्टम जैसा दिखेगा, छोटा छोटा दिखेगा, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पर हमारा इंटरनेट थोड़ा स्लो है तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा वीडियो लंबी भी हो सकती है, ठीक है, लेकिन ज़्यादा लंबी नहीं होगी, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। जैसे ही हमारे आगे ये नया पेज ओपन होता है डेस्कटॉप साइड वाला, अब हमको यहाँ पर हमारा जो यूट्यूब का लोगो है उस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये मैंने अपने यूट्यूब के लोगो पर क्लिक किया। अब नीचे लिखा है योर चैनल, तो मुझे योर चैनल पर ही क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने योर चैनल पर क्लिक किया तो अब हमारे आगे नया पेज ओपन हो गया। जैसे ही नया पेज ओपन हुआ, अब यहाँ पर लिखा हुआ है कस्टमाइज चैनल, तो कस्टमाइज चैनल पर मैं भी क्लिक कर दूँ, आप भी, आपको भी मतलब कस्टमाइज चैनल पर ही क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही मैंने क्लिक किया, हमारे आगे एक नया पेज ओपन होगा। तो दोस्तों जैसे ही हमारे आगे नया पेज ओपन हुआ, वैसे ही हमको कुछ नहीं करना है, बिल्कुल कहीं छेड़छाड़ नहीं करनी है। सबसे नीचे आपको दिख रहा होगा सेटिंग का आइकन, तो मुझे थोड़ा यहाँ से मैं जूम करूंगा और यहाँ पर हमको देखना है सेटिंग वाला आइकन। तो यहाँ पर हमको सेटिंग वाला आइकन ये दिख गया, तो सेटिंग वाले आइकन पर ही क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक किया तो यहाँ पर हमें कुछ और नया पेज ओपन होगा, उसमें लिखा हुआ है सेकंड नंबर पे लिखा हुआ है चैनल, तो मुझे चैनल वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। जो चैनल लिखा हुआ है वहीं पर मुझे क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने क्लिक किया, अब यहाँ पर आपको दिखाएगा basic information, advance setting, feature eligibility. आपको कहीं कुछ नहीं करना है। एडवांस सेटिंग में जाएंगे, सबसे नीचे आप स्क्रॉल करते हुए आएंगे और नीचे लिखा हुआ है रिमूव यूट्यूब कंटेंट। तो रिमूव यूट्यूब कंटेंट यहाँ पर जो लिखा हुआ है बस वहीं पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने रिमूव यूट्यूब कंटेंट पर क्लिक किया तो हमारे आगे एक और नया पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको क्या करना है, आप जिस ईमेल आईडी पर आपका चैनल बना हुआ है जिसे आप डिलीट करना चाहते हो उसका आपको यहाँ पर पासवर्ड डाल देना है। तो मैं यहाँ पर पासवर्ड डाल देता हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पर पासवर्ड डाला मुझे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही मैंने यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक किया हमारे आगे नया पेज ओपन हो गया। यहाँ पर लिखा है I want to hide my channel, I want to permanently delete my channel. भाई हम नया चैनल बनाएंगे तो हमको परमानेंटली ही डिलीट करना है, तो परमानेंटली डिलीट माय चैनल पर मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पर आपको यहाँ पर टिक करने के लिए बोलेगा, जो इसकी कंडीशंस है वो यहाँ पर आपको दिखाएगा। उसके बाद यहाँ पर टिक करने के लिए बोलेगा तो मैं टिक कर दूंगा दोनों जगह, ठीक है। उसके बाद नीचे लिखा है डिलीट माय कंटेंट, तो जैसे ही मैं डिलीट माय कंटेंट पर क्लिक करूंगा उसके बाद बताएगा कि आपकी जो ईमेल आईडी है, जिस ईमेल आईडी पर आपका चैनल बना हुआ है उस ईमेल आईडी को आप यहाँ पर लिखिए और ऊपर आपकी ईमेल आईडी ऑलरेडी लिखी रहती है, मतलब आपको ऊपर जो ईमेल आईडी लिखी है उसको नीचे कॉपी कर देना है। तो दोस्तों मैंने अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पर कॉपी कर दिया है और नीचे लिखा हुआ है डिलीट माय कंटेंट, तो मैंने यहाँ पर सीधा डिलीट माय कंटेंट पर क्लिक किया। ओ भाई साहब, यहाँ पर तो थोड़ा रेड अक्षरों में आ गया, तो यहाँ पर मुझे सीधा यहाँ से एक कट करना है और डिलीट माय कंटेंट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर अपडेटिंग लिखा है, लिखा है यहाँ पर थोड़ा अपडेटिंग हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर remove YouTube content, your content is being deleted, जैसे ही यहाँ पर इतना लिखा हुआ आता है तो दोस्तों समझ लो आपका जो YouTube channel है वो डिलीट हो चुका है। दोस्तों अगर आप भी अपने YouTube channel को डिलीट करने में परेशानी महसूस कर रहे थे तो उम्मीद करता हूँ आपकी परेशानी दूर हो गई होगी। आपकी परेशानी मेरे पास आ गई और मेरे पास से आपकी परेशानी की जो समस्या थी आपकी वो मैंने सॉल्व कर दी। तो दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो, अगर आप इस वीडियो के द्वारा आपको सीखने के लिए कुछ मिला हो, आप youtube channel delete करना सीख गए हो, तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।